UP Tak का परिवार अब सत्तर लाख। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
इस वक्त हम मौजूद हैं कानपुर के करौली शंकर धाम में, जहां पर कई आरोप लगे, एफआईआर तक दर्ज हुई, कई तरीके की बातें हुई। इस पर जवाब देने के लिए हमारे साथ खुद मौजूद हैं बाबा करौली शंकर। ये बताइए गुरुजी कि जो आप पे आरोप लग रहे हैं, हमने देखा कि पुलिस भी आज आश्रम में आई, क्या बातचीत हुई, किस लिए आई थी,
वो जांच ही ले आए हैं अपने जो हुआ है, तो अब एफ आई आर तो जांच तो करेंगे ही, तो पूछताछ के लिए सबसे आए, सबसे पूछताछ कर रहे हैं।
आपसे क्या पूछा उन्होंने?
यही घटना हुई कि नहीं हुई तो बता दिए, मेरे साथ कोई घटना तो हुई नहीं, हमने कोई मारपीट की नहीं। अगर कोई मारपीट की हो तो बता दे, अगर मैंने मारपीट नहीं की तो मेरे ऊपर एफ आई आर क्यों है?
कल हमारी बातचीत हो रही थी गुरुजी, उस पर आपने बताया कि जो वीडियो वायरल हो रहा है उसके बाद आराम से वो युवक वहाँ से चला जाता है, लेकिन कल एक और वीडियो वायरल हुआ, उसमें जो आपके सेवादार हैं, जो लोग हैं, कुछ लोग उसको धक्का देके जो भी बातचीत हुई उसके बाद लेके जा रहे हैं, उसी के बाद आरोप है कि उसके साथ मारपीट हुई।
मैं, मैं, मेरे सामने ऐसा देखिए, मैं इस तरह की मुझे कोई चीज़ ना तो समझ में आती है, ना मैंने की है, ना मैं किसी को मारा है, ना मैंने किसी को मारने के लिए बोला है। दोनों चीज़ें ऐसा कुछ भी हो, किसी भी वीडियो में किसी ने बनाया हो, चाहे वो साजिश के तहत बनाया हो कि हम बाद में इसको ऐसा दिखाएंगे, करेंगे, बदनाम करेंगे, वो उकसा के कुछ करके। अगर यहाँ तो भक्त हैं सारे, भक्ति सेवा में रहते हैं, यहाँ कोई पेड वर्कर तो है नहीं। अब कुछ गाली गलौज किया हो, किसी से मारपीट किया हो, कब किया हो, क्या हो किया हो, हमसे मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर मान लीजिए कोई घटना हुई भी थी, पढ़े लिखे लोग हैं, सज्जन लोग हैं, डॉक्टर हैं तो सज्जन ही होंगे, तो अगर उन्होंने कोई घटना हुई तो कम से कम उन्हें कंट्रोल रूम में सूचना देनी चाहिए थी। ये तो हाथ में मोबाइल होता है सबके, परिवार बता रहे हैं साथ में था उनके, तो कोई परिवार के साथ में थे कि परिवार के लोग मारे गए हैं, इतने वीडियो बना पाए। अगर कोई पकड़ के उनके लड़के को कहीं ले जाता है, मारता पीटता है, तो कोई तब तो वीडियो बनाने के लिए स्वतंत्र है ना, तब तो और बना सकते थे। कुछ जब हुए नहीं तो क्या घटना है? तो कहीं जा कर के आदमी लड़ जाए, गिर जाए या कहीं भी कुछ भी हो जाए घटना, उसके साथ कब हो गई पता नहीं है, तो ना तो आपने कंट्रोल रूम को सूचना दी, ना आप रास्ते में चौकी पड़ती है पहले, तब शहर पड़ता है, ना चौकी में रुके ना बताया, ना थाने गए आप। आप एक महीने बाद अचानक से प्रकट होते हैं, कहते साहब हमने मतलब मारा है और ये मेडिकल रिपोर्ट भी आप करा रहे हैं एक महीने बाद। ये ये क्या है मतलब?
क्या लगता है आपको, क्या वजह है इसके पीछे, क्या मंशा है,
हम तो बार बार ये कह रहे हैं कि कोई साजिश है, कोई षड्यंत्र है। बार बार क्यों चैलेंज कर रहे हैं हमको? आप वीडियो देखिए कि आप चमत्कार दिखाइए। मैं कह रहा हूँ चमत्कार होता नहीं, मैं तो किताब में भी लिख रखा है, रोज दिन भर में सौ बार बोलता भी हूँ। आप जब शुरू से जब से आप आए हो तब से हम आपका खंडन कर रहे हैं कि कोई चमत्कार होता ही दिखाएं क्या, होता ही नहीं है, सब नियम से होता है।
कौन लोग हैं इसके पीछे? हमने देखा कि आप मेडिकल को लेकर भी जो टिप्पणियां रखते हैं, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं उनकी वजह से ये डॉक्टर भी जो थे उनकी वजह से ये जो पूरा कृत्य है वो रचा गया?
देखिए, अभी तो जांच का विषय है और निकलेगा जरूर, और तो दरबार को तो निकाल ही लेगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं।
एक बहुत ही ज़्यादा क्यूरोसिटी बढ़ गई है लोगों में, जिज्ञासा बढ़ गई है कि ऐसा क्या करते हैं बाबा की जो हज़ारों की संख्या में लोग यहाँ पे आते हैं, डॉक्टर्स और कहीं कहीं मैंने पढ़े लिखे लोग देखे यहाँ पे बातचीत करते हुए। एक लोगों को समझाएंगे ज़रा कि ये क्या है, ये क्या तंत्र है, मंत्र है या साइंटिफिक है या आयुर्वेदिक है, कैसे आप ठीक करते हैं लोग?
हाँ, ये तंत्र है, बिल्कुल तंत्र है, लेकिन ये टोना टुटका, जादू टोना, झाड़ फूक नहीं है, ये तंत्र है। तंत्र का अर्थ ही, शब्द का अर्थ ही व्यवस्था है। आप अव्यवस्थित हैं, आप रोगी हैं, आप व्यवस्था में आ जाइए, निरोगी हैं। तो तंत्र तो है ही, शिव का तंत्र है।
जो लोग लेके आते हैं जिनके पैनक्रियाज लीवर में दिक्कत थी या कुछ लोगों की हाइट बढ़ गई, ऐसा क्या आप उनको बताते हैं या हवन करते हैं जिनसे जो असली में रिजल्ट है उनको वो मिलते हैं और ठीक होके जाते हैं?
देखिए क्या है, इस दरबार की जो सबसे बड़ी शक्ति है या पूरे सृष्टि में जो सबसे बड़ी शक्ति है, ईश्वर से प्रार्थना और संकल्प, ये सबसे बड़ी शक्ति है। आप अपनी माँ से कहते हो, माँ मुझे भूख लगी है, जरा खाना बना दो, ठीक है। अगर आपके किचन में आटा दाल चावल ना हो, अन्न अनाज ना हो, खाना बन जाएगा? नहीं बनेगा। अगर ये इकट्ठा कर दिया जाए भोजन सामग्री, रॉ मटेरियल, तो माँ बना के खिला देगी। ऐसे ही जब आप वैदिक प्रक्रिया का पालन करते हो तो उसके पुण्य आपको प्राप्त होते हैं, एक ऊर्जा आपको प्राप्त होती है। मैं इसलिए बोल पा रहा हूँ कि मेरे अंदर ऊर्जा है, आप इसलिए सुन पा रहे हैं कि ऊर्जा है। अभी ऊर्जा निकल जाए ना तो आप सुन पाओगे ना हम बोल पाएंगे। तो ऊर्जा महत्वपूर्ण है। तो वह ऊर्जा हवन से सकारात्मक ऊर्जा को आप उत्पन्न करते हो वैदिक नियमों का पालन करके स्वयं। इसके पश्चात आप प्रार्थना संकल्प, आपने रॉ मटेरियल बुला लिया, ले लिया। अब अब आप प्रार्थना संकल्प करते हो प्रभु से कि मुझ मेरे ये रोग हैं, मेरे ये कष्ट हैं, मेरे ये ये कष्ट हैं, मेरे ये रोग हैं, ये नष्ट कर दिए जाएं। ईश्वर सुनता ही है, उनकी स्मृतियां नष्ट हो जाती हैं रोगों कष्टों की। यहाँ पे यही संकल्प होता है कि जो ये रोग है इसकी जो स्मृतियां नष्ट कर दी जाएं। कमर में दर्द है, दर्द है जिस इस स्मृति के कारण हो रहा है, वो स्मृति नष्ट कर दिया। सुनिए, संकल्प चल रहा होगा, चल रहा है संकल्प, आप लोग संकल्प देखिए सब कर रहे, प्रार्थना सभा चल रही होगी। तो प्रार्थना सभा पूरी चलती है, हजारों लोग भाग लेते हैं प्रार्थना में। ऑडियो से मेरे संकल्प कराया जाता है, एक एक रोग एक कष्ट के बारे में संकल्प होते हैं, प्रार्थना होती है।
कुछ लोग यहाँ पे दावा करते हैं आप, हाँ
पूरा कर दूँ। जब आप प्रार्थना संकल्प करके आते हैं तो आपके रोग और कष्टों की जो स्मृतियाँ जिनके कारण रोग कष्ट हैं, वो स्मृतियाँ नष्ट हो जाती हैं और आपके रोग और कष्ट जड़ नष्ट हो जाती है जिनके कारण रोग और कष्ट हैं। तो आप फिर मेरे सामने आते हो यहाँ और मुझको धन्यवाद करके जाते हो। मैं सिर्फ इतना देख बताता हूँ कि आपको ये ये रोग थे, ये ये कष्ट थे, वो डिटो करता कि यहाँ थे। फिर हम कहते हैं चेक कर लीजिए एक एक कष्ट, वो सब चेक कर लेते, कहते अब कुछ भी नहीं है। तो अब वो स्वस्थ हो गया है, तो अब इसमें क्या आपत्ति है?
तो आपको लगता है कि ये जो शक्ति है, शिव की शक्ति जिसे आप कहते हैं, ये आपके ऊपर?
अब शिव नहीं होते तो हम लोग भी नहीं होते।
चलिए, ये सब बातचीत हुई, उसके बाद कई बातें और भी हुई। लोगों ने बताया कि आपका जो सफ़र था एक नेता से लेकर उसके बाद ये करौली शंकर तक, इस बीच में कई ऐसे मुकदमे भी हुए, एनएसए तक लगाया गया, ऐसे गंभीर मामले भी दर्ज हुए, उस पर क्या रुख रखेंगे?
राजनीति में क्या मिलेगा आपको? पुलिस की लाठी मिलेंगी, आप सत्ता का विरोध करोगे। हम्म, राजनीति में क्या मिलेगा आपको? जेल मिलेगी। राजनीति में क्या मिलेगा? झूठे मुकदमे भी लिखाए जाएंगे ज़्यादा सक्रिय हो गए तो। अभी देखो चल रहा है।
किसने लगाया मुकदमे?
उस समय सत्ता के विरोध में थे ना, जब यहाँ लोकल लोग थे तो सत्ता के विरोध को जो हम करते थे तो उनका काम यही था, जैसे अभी कर रहे हैं, सनातन धर्म के विरोधी खड़े हुए हैं, करवा रहे हैं जो कुछ करना है उनको, हल्ला मचा रहे हैं तो हम झेल रहे हैं, तब भी झेलते थे। तो अब लगाए मुकदमे, लगाए तो क्या हुआ? हम हमेशा हम कहते हैं कि हमने जेल भरो आंदोलन चलाए हैं। मैं कभी किसी आपराधिक मामले में कभी भी जेल नहीं गया हूँ। राजनीतिक मामलों में जेल गया हूँ। जो राजनीतिक मामले मेरे ऊपर लिखाए गए, मुकदमे लिखाए गए, उनके आधार पर एनएसए लगाई गई और उत्तर प्रदेश शासन ने वो एनएसए वापस ली। ये भी तो बताओ, हमने थोड़ा ना ली। उत्तर प्रदेश शासन ने उस एनएसए को वापस लिया।
कौन था शासन में जो आपको लगता है कि जिसके कहने पर ऐसे मुकदमे लगाए गए?
लोकल में जो लोग थे उस समय समाजवादी पार्टी की सरकार थी, तो हम शिवसेना के अध्यक्ष रहे प्रदेश के, शिवसेना के संस्थापक रहे, तो वो भी एक ठप्पा था पीछे, जैसे अभी आप पूछ रहे हो पीछे के इतिहास। अच्छा ये कौन अच्छा शिवसेना अध्यक्ष था, ये तो कम्युनल आदमी है, ये तो भाजपा ही है, या तो आरएसएस का आदमी है। तो अब वहाँ तो विरोध, तो अब मुकदमे तो लिखाए जाएंगे। अब उन्होंने जब आंदोलन हुए इसके खिलाफ, हम जेल गए, आंदोलन हुए, तो क्या हुआ कि उनको अपने लिखाए गए सारे मुकदमे विड्रॉ करने पड़े और हम बाहर हो गए।
अच्छा, आपने बात करी स्मृतियां आप मिटा के लोगों के बीच में जो कला है, मियाँ बीवी के बीच में, लोगों के जो भी आप वैदिक प्रक्रिया करके, ये आपके अंदर कला है। हाँ, तो ऐसे तो इतना बड़ा युद्ध चल रहा है, हमने देखा यूक्रेन और रशिया का युद्ध हुआ, अगर वहाँ के राष्ट्रीय जो उनके लीडर हैं वो आपके पास आए तो आपको लगता है कि वहाँ का युद्ध भी रोकने में सक्षम है आप?
लगता नहीं, ये तो हो ही जाएगा।
रुकवा देंगे आप कैसे?
स्मृति आपकी नष्ट कर देंगे, वैदिक नियम पालन कर ले, स्मृति नष्ट, काम खत्म, लड़ाई झगड़ा खत्म, क्रोध खत्म। अच्छा, आपको क्रोध ना हो, आप गाली दे सकते हो किसी को? नहीं दे सकते। अब क्रोध ही खत्म हो जाएगा, शांति आ जाएगी मन में, भय और आशंका खत्म हो जाएगी। युद्ध कैसे शुरू होता है? भय से, आशंकाओं से, कि ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना कर दे देश, कहीं ऐसा ना हो जाए, वो भी सोच रहा है, ये भी सोच रहा है। अब भय और आशंका हटा दी जाए, क्रोध हटा दिया जाए, तो कहाँ रह गया झगड़ा?
तो अगर करौली शंकर चाहें तो वो यूक्रेन और रशिया का युद्ध रुकवा सकते हैं, उनकी स्मृतियाँ हटा के, और यह कला आपके अंदर आप बता रहे हैं, तो ऐसा क्यों नहीं करते हैं? तो बहुत अच्छा।
अगर पति पत्नी का युद्ध रुक सकता है, जो साथ में रहते हैं रोज, तो किसी का भी युद्ध रुक सकता है। और ये दरबार में आप वैदिक प्रक्रिया का पालन करिए, उन पति पत्नी को ले आइए जो रोज मारपीट करते हैं, झगड़ा लड़ाई करते हैं, छूने एक दूसरे को छू नहीं सकते। और देखिए कैसे प्रेम से यहाँ से जाएंगे, जैसे आज ही शादी हुई है। लाइए देखिए, रोज होता है यहाँ तो।
एक आखिरी सवाल मैं आपसे लूँगा, आप यूनिवर्सिटी भी बनवाने जा रहे हैं, आपको क्या लगता है कि वहाँ पे उसी तरीके के जो स्टूडेंट्स हैं वो आएंगे, जो कला आपके अंदर है, जो विद्या आपके अंदर है, वैसे ही लोग और आगे बढ़ के निकलेंगे इसी विद्या के आधार पर?
हाँ, अगर क्यूरियोसिटी है बच्चों में है भी, बहुत आते हैं सीखने के लिए आते हैं, दीक्षा लेते हैं बाबा से, बाबा की ओर से हम दीक्षा देते हैं। गुरु तो बाबा है हमारे, पूर्ण गुरु हैं, दीक्षा तो उन्हीं की तरफ से हम देते हैं। तो अब वो समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, खड़े हो गए हैं, सेवा के लिए खड़े हैं। हम सेवा ऐसे ही करना चाहते हैं गुरुदेव कि हम सब कुछ अच्छे से कर पाएंगे दरबार से जुड़ के। तो उनको सिखाया जाए, समझाया जाए, ईश्वर के प्रति आस्था विश्वास श्रद्धा बढ़ी है, उसका सदुपयोग किया जाए, उसको फैलाएं सनातन धर्म को, वैदिक प्रक्रिया को, वैदिक परंपराओं को फैलाएं। जैसे लोग परंपरा पालन करके स्वस्थ हो रहे हैं, ऐसे वो भी कर सकते हैं, आप कर सकते हो।
एक आखिरी सवाल, कैसे सिखाएंगे वो विद्या? क्या वो क्या कोई सीक्रेट है या फिर आप उन्हीं के लिए?
नहीं, इतना कोई सीक्रेट नहीं है, सीधा है, ध्यान से, साधना से और ईश्वर के प्रति आस्था विश्वास और श्रद्धा से, इतने से हो जाता है काम।
क्या विद्या? बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे करौली शंकर, जिनका कहना है कि अगर मनुष्य चाहे स्मृतियों के माध्यम से, उनको मिटाने के माध्यम से, तो कोई भी जो रोग है उसे मिटाया जा सकता है, किसी भी तरीके की जो कला है उसे ख़त्म किया जा सकता है और ये सब कुछ मुमकिन है। वीडियो जर्नलिस्ट अमित के साथ सिमर चावला, कानपुर, UP Tak.